तो जय हिंद बच्चों, लेकर आ चुका हूं मैं आप लोगों के लिए class tenth mathematics R S aggarwal ICSE board से आपके पास चैप्टर नंबर 19 एंड अब की बार जो बारी है वो 19 बी की। ऑलरेडी मैंने 19 A plus solve examples of 19 B भी कंप्लीट करा दिया है। तो of course serial number wise please video को देखेगा सो दैट आपको बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना। अब जो टारगेट है 19 बी को कंप्लीट करने का, और उसको भी हम अभी उड़ा देंगे, ठीक है, उड़ा देंगे, बिल्कुल उड़ा देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं with question number of course one. और वन में आपके पास पांच फिगर है डिफरेंट डिफरेंट, और सब में ही आपके पास कुछ गिवन है एक्स, ठीक है ना। तो उस एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। सबसे पहला फिगर कुछ इस तरह से है और एक ऐसे जा रहा है और दूसरा कुछ इस तरह से आ रहा है, और यहाँ पे पॉइंट आपके पास एक पी है, ये आपके पास ए है, बी है, ये आपके पास सी है और ये आपके पास डी है, और ये आपके पास 3.5 है, ये वाला 5 है, सारे सेंटीमीटर में है, ये 5.6 है और ये वाला आपके पास एक्स है। तो एक चीज़ पहले से बता देता हूँ, जब तक आप पहले के क्वेश्चंस नहीं देखेंगे, जब तक आपको कंसेप्ट पता नहीं होगा, आप यहाँ के क्वेश्चंस को नहीं कर पाएंगे। इस बात को आपको बहुत प्रॉपर तरीके से आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ और, सिर्फ और सिर्फ हम 19 चैप्टर के कंसेप्ट को यूज़ नहीं करेंगे यहाँ पे। ऑफकोर्स हम चैप्टर नंबर जो 18 है हमारे पास, angle and cyclic properties of circle, उसे भी हम यहाँ पे कंप्लीट यूज़ करने वाले हैं। समझ में आती बात? तो चलिए, तो ऐसा मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप लोगों ने पहले से वीडियो देखे हैं ताकि आपको सारे कंसेप्ट पता है, और यहाँ पे मैं जब क्वेश्चंस को सॉल्व करूंगा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको पहले से पता होना चाहिए ए बी और सी डी दो कोड है जो इंटरनली इंटरसेक्ट करते हैं या फिर एक्सटर्नली जब इंटरसेक्ट करते हैं तो उनके सेगमेंट्स का जो प्रोडक्ट होता है वो इक्वल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास ए बी के जो सेगमेंट होंगे पी ए होगा और मल्टीप्लाई में पी बी होगा, वो किसके इक्वल होगा, इसके पी सी मल्टीप्लाई में पी डी के। क्या इतनी बात समझ में आती है? इनकी वैल्यू पुट कर दीजिए। पी ए फाइव है मल्टीप्लाई में पी बी फाइव पॉइंट सिक्स है is equal to P C आपके पास थ्री पॉइंट फाइव है और मल्टीप्लाई में पी डी आपके पास एक्स है। ये थ्री पॉइंट फाइव डिवाइड में आ जाएगा तो फाइव मल्टीप्लाई में फाइव पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाय में थ्री पॉइंट फाइव और इज इक्वल टू में एक्स पॉइंट से पॉइंट्स को उड़ा दीजिए, पाँच सत्ते पैंतीस, सत्ते अठी छप्पन, तो एक्स की वैल्यू आपके पास आठ निकल के आ गया। ये इसका फर्स्ट पार्ट था। कुछ इसी तरह से आपके पास पूरे पांच गिवन है तो सबको ही हम यहाँ पे कवर कर लेंगे, ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर से आपके पास कुछ इस तरह से दो टेंजेंट को इंटरसेक्ट कराया गया है, एट पॉइंट का नाम नहीं गिवन है बीच में, तो फटाफट यहाँ पे कर देते हैं हम ए बी, यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है, मैं इसको वापस क्या करता हूँ पी लेट कर लेता हूँ, है ना। अब की बार यहाँ पे ये वाला एक्स है, ये आपके पास 8.1 है सारे सेंटीमीटर में, ये 9 है और ये आपके पास 5 है। अब एक्स की वैल्यू निकाल देंगे फिर से हम वही चीज़, तो ए बी का सेगमेंट क्या होगा, पी ए, फिर से यही सेम सेम चीज, कुछ भी अलग भी नहीं, नेमिंग भी आपके पास सेम है। तो दिस पी ए मतलब एक्स और मल्टीप्लाई में पी बी मतलब नाइन इज इक्वल टू में पी सी मतलब एट पॉइंट वन और मल्टीप्लाई में पी डी मतलब फाइव। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, eight point one multiply five divided by में नाइन, डेसिमल हटाइए नीचे टेन आ जाएगा, नौ से नाइन टाइम्स में आ जाएगा आपके पास और फाइव से टू टाइम्स में, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू से इसको डिवाइड करने के बाद फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो कहीं ना आपके पास अगर सेंटीमीटर में तो आप सेंटीमीटर में लिखेंगे, मीटर में है तो मीटर में लिखेंगे, और किसी और अदर यूनिट में है तो आप उसी यूनिट में ही मेंशन करेंगे लास्ट वाले आंसर को। क्या इतनी बात समझ में आती है? डन है। तो ये हो गया है आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन के दो पार्ट। आगे चलते हैं तीसरे पार्ट में आपके पास नेक्स्ट कंसेप्ट इन्वॉल्व किया है। मैं बताता हूँ आप लोगों को कौन सा कंसेप्ट है। यहाँ पे सर्कल है आपके पास, ये आपके पास कोड है और यहाँ से आपके पास दूसरा कोड है। आपकी बार क्या कहा गया है कि दो कोड है और दोनों क्या कर रहे हैं आपके पास, दोनों क्या कर रहे हैं आपके पास, एक्सटर्नली इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो घबराना नहीं है, एक्सटर्नली हो या फिर इंटरनली हो, उनके जो सेगमेंट्स होते हैं उनका प्रोडक्ट हमेशा क्या होता है आपके पास इक्वल होते हैं। तो यहाँ से मैं इसकी बात करता हूँ, तो पी ए या फिर पी बी वैल्यूज लिख देता हूँ मैं पहले तो। ये सेवन है, नाइन है, एट है, एक्स है, है ना, एट नाइन और क्या था, सेवन नाइन है, सॉरी ये आपके पास सेवन है, ये वाला नाइन है, सारे सेंटीमीटर में है, ये वाला आपके पास एट है, ये वाला आपके पास एक्स है। तो अगर मैं इस वाले कोड की बात करता हूं तो P से लेकर B तक, P से लेकर B तक और मल्टीप्लाई में P से लेकर A तक इज इक्वल टू ये P से लेकर D तक और मल्टीप्लाई में P से लेकर C तक। अब चीज़ों को समझिएगा यहाँ पे, ठीक है ना, एक्सटर्नली वाला कैसे होता है, प्लीज़ पहली वाली वीडियो को देख लीजिए इसके, बेसिकली इस 19B के जो चैप्टर में आपको मैंने ती-, तीन थ्योरम करवाए वहाँ से, तो अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। PB की बात करते हैं, P से लेकर B तक सात और नौ सोलह, सोलह वैल्यू सोलह रखेंगे, देखिए पूरा रखना है P से लेकर B तक नौ सात सोलह, मल्टीप्लाई में पी ए, पी ए की value seven is equal to P D, P से लेकर D तक एट प्लस एक्स आएगा, एट प्लस एक्स आएगा और मल्टीप्लाई में पी सी, पी से लेकर सी तक सिर्फ और सिर्फ एट है, ठीक है। सोलह सते एक सौ बारह होता है इज इक्वल टू अठी अठी चौंसठ और प्लस में कितना आ जाएगा एट एक्स, है ना, चौंसठ इधर भेज दीजिए, एक सौ बारह में से माइनस हो जाएगा चौंसठ इज इक्वल टू में एट एक्स, यहाँ पे माइनस कर दीजिए फटाफट, कितना आ जाएगा आपके पास 112 में से चला जाएगा 64 माइनस बारह में अ, कितना जाएगा चार तो बचेगा छः, समझ में आती बात। फिर यहाँ जीरो बचा, दस में चार जाएगा फोर्टी सिक्स बच जाएगा ना, फोर्टी सिक्स बचने का कोई चांस ही नहीं है, बारह में चार जाएगा तो आठ बचेगा, सॉरी, ठीक है ना। अब इसको ऐड करके देख लेता हूँ, आठ चार बारह दो, छः दो ग्यारह, बिल्कुल सही, फोर्टी एट बचेगा। तो ये आ गया फोर्टी एट और is equal to eight x, है ना, एट डिवाइड में भेज दीजिए तो मेरे पास आ जाएगा एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। चीज़ों को समझ लीजिए, छोटी छोटी चीज़ें हैं, कुछ भी नहीं है, समझ में आती है ना बात। तो ये आपके पास सिक्स सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा। चलिए दूसरे, अब इसी के फोर्थ पार्ट के पास पहुंच जाते हैं। फोर्थ पार्ट में आपके पास टेंजेंट कोड वाला प्रॉपर्टी दे रखा है, यहाँ पे समझिएगा। आपके पास एक तो टेंजेंट है, लेकिन दूसरा आपके पास क्या है, कोड है। दूसरा क्या आपका, सॉरी इस तरह से आपके पास, ठीक है ना। एक आपके पास टेंजेंट है और एक आपके पास कोड है, और इसमें यहाँ पे P है, यहाँ पे आपके पास A है, यहाँ पे आपके पास B है, यहाँ पे आपके पास T है। और हमसे पूछा जाता है कि ये वाला x है, ये वाला 4.5 है और ये वाला 13.5 है, तो बताइए भाई आंसर क्या होने वाला है। तो बड़ा ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है। देखिए आपको पता होना चाहिए कोड जब कोड और टेंजेंट एक्सटर्नली इंटरसेक्ट करते हैं तो इनके जो सेगमेंट होते हैं पी बी और मल्टीप्लाई में पी ए, वो किसके इक्वल होते हैं, टेंजेंट के, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से जो टेंजेंट बन रहा होता है उसी के स्क्वायर के इक्वल। तो ये थ्योरम हमने आपको पहले ही सब कुछ क्लियर करवा रखा है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत है नहीं आपको, है ना। चलिए पी से लेकर बी तक इनको ऐड कर तेरह चार सत्रह एक अठारह आ जाएगा और मल्टीप्लाई में पी ए की वैल्यू कितनी है फोर पॉइंट फाइव है, is equal to P T का स्क्वायर। हमें पी टी के जगह पे क्या दे रखा है आपके पास एक्स, तो हमें एक्स की ही वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। पॉइंट हटाएंगे, नीचे दस लगा देंगे, है ना, पाँच से काट दीजिए ये आ जाएगा नौ बार में, पाँच से काट दीजिए दो से, दो बार में, दो से काट दीजिए नौ बार में, और नाइन नाइन जाए eighty one is equal to x under root में ले आए तो नाइन आ जाएगा आपके पास एक्स की वैल्यू सेंटीमीटर में। खत्म बात। क्या इतनी बात समझ में आती है? चलिए फिफ्थ पार्ट के पास चलते हैं हम, और फिफ्थ पार्ट भी आपके पास सेम इसी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है। ये आपके पास सर्कल है, ऐसे आपके पास एक टेंजेंट आ रहा है और कुछ इस तरह से आपके पास एक कोड आ जाता है, और यहाँ पे पॉइंट पी है, यहाँ पे पॉइंट आपके पास टी है, उसके बाद ये आपके पास 12 सेंटीमीटर गिवन है, ये वाला एक्स है और ये वाला आपके पास 10 है और ये आपके पास बी है और यहाँ पे आपके पास ए है। तो चलिए फिर से वही देखते हैं, कोड का जो सेगमेंट होगा पी से लेकर बी तक, पी से लेकर बी तक, मल्टीप्लाई में पी से लेकर ए तक, इनका जो प्रोडक्ट है, है ना, पी से लेकर बी तक और पी से लेकर ए तक लिख देते हैं पहले, इनका जो प्रोडक्ट है वो टेंजेंट के स्क्वायर के इक्वल आएगा। वैल्यू पुट कर दीजिए, पी से लेकर बी तक आपके पास एक्स प्लस टेन आने वाला है और मल्टीप्लाई में पी से लेकर ए तक आपके पास सिंपली एक्स है is equal to P T का स्क्वायर कितना है आपके पास बारह का स्क्वायर, खत्म बात। चलिए एक्स से दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो एक्स की स्क्वायर प्लस का टेन एक्स और उसको अंदर लाइए तो माइनस का वन डबल फोर, क्योंकि बारह का स्क्वायर कितना होता है वन डबल फोर, अंदर ले आए नेगेटिव का हो गया। अब क्या करना है आपको, फटाफट इसको स्प्लिट कर देना है, या तो आप middle term splitting method use कीजिए फैक्टराइजेशन वाला, या फिर आपकी मर्जी भाई कोई और सा यूज़ कर लीजिए, घर की बात है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, आप क्वाड्रेटिक वाला भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा ये नाइन्थ क्लास का, ये टेंथ क्लास का, ये टेंथ क्लास का, तो टेंथ क्लास में क्वाड्रेटिक करा दिया तो आप क्वाड्रेटिक फार्मूले का भी यूज़ कर सकते हैं। लाइक मुझे मल्टीप्लाई करके वन डबल फोर चाहिए था तो मेरे माइंड में स्ट्राइक कर ही नहीं रहा है कि मैं क्या करूँ, चौदह दहे एक सौ चालीस होता है, लेकिन यहाँ पे आपके पास दस नहीं आएगा, तो मैं फटाफट क्या करता हूँ उसमें क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा देता हूँ, माइनस टेन। अब समझिएगा कैसे लगा रहा हूँ, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए minus B plus minus root के अंडर में बी स्क्वायर माइनस का four A C divided by में टू, ये फॉर्मूला लगा रहा हूँ मैं, ठीक है ना। तो x is equal to minus का टेन प्लस माइनस रूट के अंडर में बी स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर सौ, बीच में minus four A C, four multiply A के जगह वन मल्टीप्लाई सी के जगह माइनस वन डबल फोर, यहाँ पे माइनस जरूर लेना है, बच्चे भूल जाते हैं लेना, और ए की वैल्यू कुछ नहीं होता तो यहाँ वन होती है, ध्यान रखिएगा। यहाँ जगह minus ten plus minus root के अंडर में माइनस माइनस प्लस बना दीजिए तो हंड्रेड और प्लस का आ जाएगा चौवा, कितना आ जाएगा ये चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौवालीस सौ का एक सौ छिहत्तर, चार सौ पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर है और डिवाइडेड बाय में टू है, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगा माइनस का टेन प्लस माइनस, इसको ऐड कर देंगे सिक्स सेवेंटी सिक्स आ जाएगा और नीचे में टू रहेगा। सिक्स सेवेंटी सिक्स जो होता है वो ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर होता है, ठीक है ना। तो x is equal to minus का टेन प्लस माइनस इसकी जगह ट्वेंटी सिक्स डिवाइडेड बाय में टू, एक बार प्लस में एक बार माइनस में लिख दीजिए, एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, ठीक है। ये वाली वैल्यू कुछ कितना भी आ जाए नेगेटिव का आना है और एक्स की लेंथ नेगेटिव नहीं हो सकता, तो हम इसको इग्नोर करके चलेंगे, इसको लेंगे, है ना। ये आ जाएगा सोलह बटे में दो, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास, आठ आ जाएगा। चलिए खत्म बात, ठीक है। चलिए ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये आपको सॉल्व करने आनी चाहिए। ये हो गया आपके पास क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट। अभी तक हमने सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन नंबर वन को ही कंप्लीट किया है, जी हाँ, ठीक है ना। लेकिन हाँ, आगे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आगे कुछ ऐसे भी आके, आपके पास क्वेश्चन आएंगे जो बिल्कुल हवा में होने वाले हैं, है ना। पेन कॉपी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, बस देखते ही देखते क्वेश्चन देखा आंसर आ गया, क्वेश्चन देखा आंसर आ गया, खत्म बात, ठीक है ना। चलिए, लेकिन उसके लिए आपको चैप्टर नंबर जो 18 था एंगल एंड साइक्लिक प्रॉपर्टीज वो आने चाहिए, और जो छोटे-छोटे कंसेप्ट होते हैं, कभी कई, कई बार तो यहाँ पे सिमिलरिटी के भी कंसेप्ट हम यूज़ कर लेते हैं, तो उनका थोड़ा सा आपको प्रॉपर तरीके से ध्यान रखने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए, एक कहता है in the adjoining figure P T is tangent, तो सर्कल पहले मैं बना देता हूँ जो भी फिगर गिवन है, इसको मिटाते हैं पहले एक बार, थोड़ा सा सही से बनाते हैं, है ना। मान लेते हैं ये सर्कल है आपके पास, ये आपके पास एक टेंजेंट जा रहा है और ये आपके पास एक कोड जा रहा है, यहाँ पे आपके पास पॉइंट पी है, एक्सटर्नली इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये, और कुछ समझे, अ, अ, समझे बुझे, है ना। क्वेश्चन नंबर टू में मैं यहाँ पे लिख दूंगा इनके जो सेगमेंट होगा पी ए और मल्टीप्लाई में पी बी, वो किसके इक्वल होगा, पी टी के स्क्वायर के इक्वल। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको हमेशा पता होना चाहिए, है ना। थ्योरम के स्टेटमेंट लिखनी होती है और कुछ नहीं। चलिए, तो यहाँ पे हमें पता करना है फाइंड पी टी, हमें पी टी की वैल्यू निकालना है। ए पी आपके पास 16 है, ए से लेकर पी तक आपके पास 16 है, पूरा का पूरा 16 है। चलिए दूसरा ए बी आपके पास 12 है, ये वाला कितना आपके पास 12 सेंटीमीटर। बड़े बहुत ही छोटी सी चीज़ है अगर आप नोटिस करें तो। तो यहाँ पे डायरेक्टली पुट कर देंगे, ए पी बोले तो पी ए कितना है 16 है, मल्टीप्लाई में पी बी, ये वाला पी बी अब की बार नहीं दिया, पी बी के लिए क्या करेंगे हम, 16 माइनस बारह, ये 4 सेंटीमीटर बचेगा, खत्म बात। इसका जगह चार is equal to P T का स्क्वायर, है ना, सोलह चौका चौंसठ होता है, स्क्वायर इधर भी रूट में आ जाएगा और रूट की वैल्यू आपके पास यहाँ पे 8 सेंटीमीटर है। लीजिए पी टी हो गया, क्वेश्चन नंबर टू खत्म। समझ में आती है इतनी बात, डन है। चलिए अब हम आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के पास। ये बिल्कुल छोटे-छोटे से कंसेप्ट होते हैं, इनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसमें कहा जाता है two chords A B and C D of a circle intersect at point A inside the circle such that, ठीक है, इसका फिगर गिवन नहीं है आपके पास, such that A B is equal to this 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 find C D. तो मैं फटाफट बना देता हूँ। एक सर्कल के अंदर आपके पास यहाँ पे कहा जाता है A B C D intersect करते हैं एट पॉइंट पी, तो इस तरह से बना देते हैं। अभी ऐसा ही क्वेश्चन कराया आपको, ए बी सी डी और पॉइंट पी पे क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं क्या कहा जाता है।
इंटरसेक्ट करता है inside the circle. A B बारह है, ए से लेकर बी तक ये पूरा का पूरा बारह है, ध्यान रखिएगा ये पूरा का पूरा क्या बारह सेंटीमीटर है, ठीक है। उसके बाद आपके पास ए पी टू पॉइंट फोर है, ए से लेकर पी तक 2.4 है, तो ये वाला कितना बच गया आपके पास, ये वाला, क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी इसीलिए कह रहा हूँ मैं। तो देखिए 12 में से 2.4 हटा दीजिए, 9.6 बच जाएगा, तो 9.6 सेंटीमीटर ये आ गया पी से लेकर बी तक। चलिए आगे देखते हैं, कहता है पी डी 7.2 है, पी से लेकर डी तक आपके पास 7.2 सेंटीमीटर है। हमसे कहा जाता है सी डी निकालिए, सी डी निकालिए, ठीक है ना, सी से लेकर डी तक। तो मैं पहले इसको एक्स मान लूँ और इनके प्रोडक्ट इक्वल करके एक्स निकाल लूँगा, सी डी के लिए तो एक्स में ये वाला 7.2 भी ऐड कर दूंगा तो सी डी की लेंथ निकल के आ जाएगी। ये है आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ से ना पी ए मल्टीप्लाई में P B is equal to P C multiply में पी डी, इनके प्रोडक्ट क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो पी ए कितना है आपके पास, देखिए 2.4 है, मल्टीप्लाई में पी बी कितना है 9.6 है, is equal to P C कितना है आपके पास एक्स है, और आपके पास पी डी कितना है आपके पास पी डी 7.2 है। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो 2.4 मल्टीप्लाई 9.6 डिवाइडेड बाय में 7.2 is equal to x. Decimal हटाइए, डेसिमल हटाइए, इसको हटाइए तो नीचे 10 आ जाएगा। चौबीस तिया बहत्तर होता है, तीन से इसको काट दीजिए, चौबीस बत्तीस तिया छियानवे होता है, बत्तीस तिया छियानवे होता है, यहाँ पे थ्री है ना तो यहाँ पे थर्टी टू आ जाएगा। इससे इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थ्री पॉइंट टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गया आपके पास थ्री पॉइंट टू। अब ये रहा थ्री पॉइंट टू, ये रहा सेवन पॉइंट टू, सी डी की लेंथ कितनी हो जाएगी थ्री पॉइंट टू प्लस का सेवन पॉइंट टू कितना आ गया सात तीन दस पॉइंट चार सेंटीमीटर, खत्म बात हो गया आंसर सी डी की वैल्यू। तो ये छोटे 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 नन्हे मुन्ने से चुनने से क्वेश्चन है आपके पास। चलिए मूव ऑन कर जाते हैं टुवर्ड्स क्वेश्चन नंबर फोर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में आपके पास क्या इंफॉर्मेशन गिवन है और क्या आपके पास कहा जा रहा है निकालने को। फिर से कहा जाता है A B C D two chords है, circle which when produce to meet at point P outside the circle. तो दो कोड है जो कि बाहर मिल रहे हैं, एक्सटर्नली इंटरसेक्ट कर रहे हैं, और फिर से आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है और निकालने को कहा गया है। तो एक ऐसे है और एक ऐसे है, तो यहाँ से आपके पास नेमिंग कर देते हैं, ए है, यहाँ बी है, यहाँ पे आपके पास बी है और ये वाला आपके पास पी है। पी पे मीट कर रहे हैं बेसिकली, ये आपके पास सी है, ये आपके पास डी है। फिर जो जो गिवन है वो चीज़ लिख देता हूँ मैं। पी ए बारह दिया हुआ है, पी से लेकर ए तक, पी से लेकर ए तक ये पूरा का पूरा बारह सेंटीमीटर है, ए बी चार है, ये वाला चार सेंटीमीटर है, तो ये कितना बच गया आपको, यहाँ पे नीड पड़ेगी आठ सेंटीमीटर बच गया, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास सी डी दस है, सी से लेकर दस डी तक दस है, अपने को पी डी निकालना है तो इसको हम एक्स मान लेंगे, कर देंगे काम खत्म, बात समझ में आती है ना बात। तो चलिए पी से लेकर ए तक मल्टीप्लाई पी से लेकर बी तक इज इक्वल टू पी से लेकर सी तक multiply P D. P D कितना आपके पास एक्स है, तो अभी मैं फिलहाल पी डी लिख देता हूँ, अब मैं वैल्यूज़ को पुट कर दूंगा, है ना। चलिए तो P से लेकर A तक कितना है बारह है, मल्टीप्लाई P से लेकर B तक कितना है आठ है, इज इक्वल टू P से लेकर C तक कितना है एक्स प्लस टेन कह दूँ ना, क्योंकि ये वाला तो टेन है, तो एक्स प्लस टेन करेंगे तभी पी सी आएगा। और पी डी कितना है आपके पास एक्स है, क्वाड्रेटिक बनेगा फिर से, है ना। ये बारह आठ छियानवे हो गया, इज इक्वल टू इसे इसको कर दिया एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स, तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स, और इसको अंदर ले आएंगे तो माइनस का ninety six equal to zero. Quadratic है आपके पास, सॉल्व करना है आपको, किससे करें, बारह अठी छियानवे, तो मेरे पास ऐसे दो वैल्यू लेते हैं, प्लस माइनस करके ये आ जाना चाहिए और आ, आपके पास मल्टीप्लाई करके 96 आना चाहिए। तो सोलह सोलह छक छियानवे, सोलह पचासी, सोलह छक छियानवे, सोलह और दस ले लेता हूँ, सिक्सटीन एंड टेन है ना, तो ये आ जाएगा एक्स की स्क्वायर प्लस का सिक्सटीन एक्स माइनस का सिक्स एक्स, दस भी आ जाएगा और नाइन्टी सिक्स भी आ जाएगा इक्वल टू जीरो। यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस का सिक्सटीन, यहाँ पे माइनस का सिक्स कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस का सिक्सटीन और इक्वल टू में जीरो, तो ये एक्स प्लस का सिक्सटीन इक्वल टू जीरो कर दीजिए, x minus six equal to zero कर दीजिए, एक्स की वैल्यू माइनस का सिक्सटीन, एक्स की वैल्यू प्लस का six. This is not possible because x is length, so x is equal to six centimetre. खत्म बात, समझ में आती है ना। तो पीडी आपको निकालना था और वो आपने निकाल दिया। चलिए आगे छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, उनकी भी बात हम कर लेते हैं यहीं पे फटाफट। ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर था ना। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के पास। यहाँ पे आपके पास पहले तो एक बार फिगर गिवन है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। एक थोड़ा सा बड़ा सर्कल है, एक थोड़ा सा छोटा सर्कल है और इसके पॉइंट्स ऐसे करके इंटरसेक्ट करके जा रहे हैं। इधर भी निकला हुआ है, इधर भी आगे तक निकला हुआ है, ये यहाँ पे जाके मीट कर रहा है और ये वाला ऐसे जाके मीट कर रहा है। और हमसे यहाँ पे कहा जाता है कि यहाँ पे पॉइंट क्यू है, ये आपके पास पी है, ये आपके पास आर है और ये वाला पॉइंट आपके पास ए है और ये वाला पॉइंट आपके पास बी है। और हमें कुछ कहा जाता है इसमें कि प्रूव करना है P Q is equal to P R. ये है question number five, P Q is equal to P R. और ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, समझिए मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले बड़े वाले सर्कल को आप नोटिस कीजिए। जैसे आप बड़े वाले सर्कल को नोटिस करेंगे, समझिए छोटा वाला है ही नहीं यहाँ पे, समझ में आ रही है ना बात, छोटा वाला सर्कल ये है ही नहीं यहाँ पे, ऐसा आपको मानकर चलना है। तो अगर आप बड़े वाले सर्कल को नोटिस करेंगे तो इसका ये जो ये जो कोड आ रही है वाला है ना, ये जो कोड है वो आगे तक एक्सटेंडेड है और ये टेंजेंट है। तो कोड और टेंजेंट क्या होते हैं आपस में, जब एक्सटर्नली इंटरसेक्ट करते हैं तो कोड का जो सेगमेंट होता है मतलब P B multiply P A किसके इक्वल हो जाएगा आपके पास, पी क्यू, उसके टेंजेंट के स्क्वायर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से, फर्स्ट इक्वेशन। सिमिलरली आप छोटे वाले को नोटिस कीजिएगा फिर से वही आएगा पी बी इंटू में पी ए और इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा उसके टेंजेंट पी आर का स्क्वायर, ये सेकंड इक्वेशन। दोनों से देखिएगा ये ये इक्वल है तो आपस में ये इक्वल हो जाएंगे, तो पी क्यू का square is equal to P R का स्क्वायर। दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लीजिए, स्क्वायर का रूट कैंसिल ये हो गए, तो मेरे पास P Q is equal to P R हो गया। और देखिए यही चीज़ आपको क्या करना था, प्रूव करना था। बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन, माइनर सा क्वेश्चन है। चलिए आगे की बात कर लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फाइव की बात हो चुकी है, समझ में आती है ना बात। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपके पास बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन है, कुछ भी अलग नहीं है अगर आप नोटिस करें तो, ठीक है ना। इसको ऐसे बनाया गया, इसको ऐसे बनाया गया, कॉमन टेंजेंट ड्रॉ किया पहले तो इस तरह से, मान लीजिए सीधा आ रहा है यहाँ पे, है ना, थोड़ा सा बना ही देते हैं सीधा सा ऐसे करके, है ना, और इसको मिटाते हैं पहले तो ऐसे करके, और फिर से आपके पास इस तरह से आ रहा है, इस तरह से आपके पास यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आपके पास ए है, ये आपके पास बी है, ये आपके पास पी है और ये आपके पास सी है, ये आपके पास डी है। और अब की बार आपसे बोला है कि P is the mid point of A B, ऐसा आपको प्रूव करना है। ये जो P है ना P, वो एक मिड पॉइंट है ए बी का, ऐसा आपको प्रूव करना है। मतलब हमें एक तरीके से P A is equal to P B prove करते तो बात बन जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके पास, अगर मैंने P A is equal to P B prove कर दिया, P A is equal to P B, समझिएगा चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से, अगर मैंने P A is equal to P B prove कर दिया तो बात बन जाएगी, है ना, क्योंकि मिड पॉइंट हो जाएगा। तो उसको प्रूव करने के लिए हमारा टारगेट बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरह रहेगा, है ना। बड़े वाले सर्कल को देखिए, ये वाला कोड जो आगे जाके एक्सटेंड करके टेंजेंट से मीट कर रहा है, तो इसके सेगमेंट, कोड के जो सेगमेंट होगा मतलब पी डी मल्टीप्लाई में P C will be equal to A P का स्क्वायर, फर्स्ट इक्वेशन। दूसरा वहां से पी डी मल्टीप्लाई में P C is equal to P B का स्क्वायर, ये आ गया सेकंड इक्वेशन, है ना। यहाँ से आप लेफ्ट साइड और देखिए राइट साइड को, दोनों लेफ्ट साइड इक्वल है तो ये भी आपके पास इक्वल हो जाएंगे। तो A P square is equal to P B का स्क्वायर, स्क्वायर रूट ले लीजिए दोनों साइड से, स्क्वायर रूट कैंसिल आ जाएंगे और यहाँ से आ जाएगा A P is equal to P B. और यहाँ पे आपको यही चीज़ प्रूव करनी थी। अब बोल दीजिए hence P is the mid point of A B. लीजिए हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। बड़ा ही माइनर सा क्वेश्चन था, बहुत ही ज़्यादा। आगे की बात करते हैं, आगे क्वेश्चंस तो और भी ज़्यादा छोटे-छोटे से क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं भाई, हवा में कर देंगे। अब देखिएगा क्वेश्चन कैसे होते हैं, जो एंगल्स निकालने वाले होते हैं ना, अगर आपने चैप्टर नंबर 18 किया हुआ है फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, अदरवाइज प्रॉब्लम आ सकती है भाई, ध्यान रखना है। आपके पास एक सर्कल गिवन है और एक टेंजेंट ऐसे करके जा रहा है, है ना। यहाँ पे पॉइंट आपके पास ए है, ये वाला पॉइंट आपके पास पी है, ये वाला आपके पास टी है, उसके बाद यहाँ पे आपके पास कहीं पे सी है और ये ऐसे जा रहा है और कुछ ऐसे आ रहा है और ये इस तरह से आ गया आपके पास, ये यहाँ पे जा रहा है, ये यहाँ पे आ जा रहा है। तो जैसा दिया हुआ है कॉम्प्लिकेटेड करके, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, ये नॉर्मल से क्वेश्चन है आपके पास। यहाँ पे आपके पास टी ए बी और ए डी बी निकालने हैं, एंगल टी ए बी और एंगल ए डी बी, ये दो एंगल निकालने हैं आपको। चलिए फोकस करते हैं कि किस तरह से हम निकाल सकते हैं इन दोनों ही एंगल को। सबसे पहले अगर मैं टी ए बी पे नोटिस करता हूँ तो टी यहाँ है, ए यहाँ, अरे लिखा तो हूँ ही नहीं मैं भी, हो हो हो, यहाँ डी है, यहाँ बी है, यहाँ डी है और यहाँ पे बी है। तो अपने को टी ए बी निकालना है। तो टी ए बी यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से, इस वाले एंगल की बात कही जा रही है, इस वाले एंगल की बात कही जा रही है, इतने एंगल की बात कही जा रही है। अच्छा, अगर आप नोटिस करें तो आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा कि ये जो टेंजेंट है, ये प्रॉपर्टीज आपको पहले के सारी याद होनी चाहिए, है ना, चैप्टर नंबर 19 और चैप्टर नंबर 18 के भी।
तो ये वाला आपके पास टेंजेंट है, ये आपके पास कोड है जो एंगल ये बनाता है, तो ये जो कोड इधर रिमेनिंग पार्ट में जो बना रहा था उसी के इक्वल होता है, तो ये 50 डिग्री, तो ये भी आपके पास 50 डिग्री होने वाले। लीजिए देखिए, सिर्फ स्टेटमेंट लिखना है, नोटिस करना है, खत्म बात, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ए डी बी की। ए यहाँ है, डी यहाँ है, बी यहाँ है, तो ये तो हंसते खेलते हो जाएगा। देखिए आप बोल दीजिए ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मतलब उसके चारों वर्टिसेस सर्कल के ऊपर लाई कर रहे हैं, और जो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है उसके अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री होता है, सप्लीमेंट्री होते हैं। तो देखिए एंगल सी और एंगल डी की वैल्यू कितनी होगी मिलाकर 180। अगर ये 50 है तो ये कितने बच गए 130 हो गया क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपके पास वो कंप्लीट हो चुका है। आइए क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर एट में अगेन आपके पास इसी तरह का एक फिगर गिवन है, तो पहले मैं उसी को बना देता हूँ। यहाँ पे एक ये आपके पास सर्कल है और ये कुछ इस तरह से आपके पास एक टेंजेंट है, उसके बाद यहाँ पे इस तरह से है और यहीं पे आकर मीट कर रहे हैं ये दोनों के दोनों ही। और ये वाला एंगल है आपके पास 45 डिग्री और ये वाला एंगल है आपके पास 70 डिग्री और ये आपके पास P है, ये आपके पास यहाँ पे A है, यहाँ पे आपके पास T है, ये C है, ये B है। और चेकआउट करते हैं यहाँ पे एंगल ए बी सी निकालना है। बहुत ही माइनर सा क्वेश्चन और बच्चा सा क्वेश्चन। आइए मैं आपको समझाता हूँ कैसे करेंगे हम इसको, ठीक है। देखिए अगर आप इस क्वेश्चन को नोटिस करें तो ये टेंजेंट है और ये वाला कोड है, ये 70 है। देखिए अब ये किसके इक्वल होगा, ये जो कोड इधर रिमेनिंग पार्ट में बना रहा है ये वाला 70 डिग्री के। अब देखिए हमें ए बी सी निकालना है, मतलब ये वाला एंगल निकालना है, तो ए बी सी निकालने के लिए इस ट्रायंगल को कंसिडर कर लो, ए बी सी, ये पता है, ये पता है, ये निकल जाएगा। इसको इसको ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपके पास 115, तो ये कितने के बच गया 100, सिंपली पैंसठ का बच जाएगा। एंगल सम प्रॉपर्टी से निकाल दीजिए, खत्म बात हो गया क्वेश्चन। लीजिए क्वेश्चन नंबर आपके पास जो एट है वो भी कंप्लीट हो चुका है। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर मूव ऑन कर जाते हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन का हम फिगर जो है वो कुछ इधर बना देते हैं फटाफट। और फिगर जो है आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन का फिर से कुछ इसी तरह है और सेंटर गिवन है आपकी बार इसका, तो फिर तो हंसते खेलते हो जाएंगे। सेंटर जब भी गिवन होता है तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और ए से ये वाला एक टेंजेंट बना हुआ है, यहाँ पे पी है, इधर आपके पास टी है, ये वाला एंगल आपके पास 35 डिग्री है। इसमें निकालने हैं दो एंगल, एंगल टी ए सी और एंगल पी ए बी और एंगल पी ए बी। देखिए छोटे से क्वेश्चन पूछे हैं आपसे, है ना, हंसते खेलते कर देंगे। देखिए जब भी आपको सेंटर गिवन होते हैं तो उस केस में बहुत आसान होता है, ये angles in the semi circle बन जाते हैं, तो ये 90 डिग्री हो गया, ये 35 है, ये 90 है, तो ये एंगल नहीं निकाल लेंगे, हैं। हमें तो पहले तो टी ए सी निकालना है, तो देखिए हमें टी ए सी है, मैं तो कहाँ घुस गया, पहले टी ए सी को नोटिस कर लेते हैं। टी ए सी ये वाला एंगल निकालना है। अच्छा ये कोड है, ये टेंजेंट है, ये कोड किधर रिमेनिंग पार्ट में बना रहा है, ये पैंतीस, ये भी पैंतीस डिग्री निकल गया, ये वाला पैंतीस, खत्म बात, क्वेश्चन खत्म, है ना। दूसरा पार्ट देखते हैं, पी ए बी निकालना है, पी यहाँ है, ए यहाँ है, बी यहाँ है, तो ये वाला जो एंगल होगा वो किसके इक्वल होगा, ये कोड जो रिमेनिंग पार्ट में इसके इक्वल होगा। देखिए ये 90 डिग्री होगा, angles in the semi circle, ये पता है, ये पता है, कितने का हो गया, 100 हो गया, 125, ये कितने का बच गया, 55, तो ये अगर 55 है तो ये भी कितने का होगा, 55 का, खत्म बात, क्योंकि वो क्या होंगे, angles in the alternate segment. देखिए पहले ये सारे कंसेप्ट करवा रखे, क्वेश्चन भी करवा रखे, सॉल्व एग्जाम्पल्स, ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे मैं हवा में करा रहा हूँ आप लोगों को और आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। तो अगर आप स्टार्टिंग से देखेंगे तो ही तो समझ में आएगा ना, आप डायरेक्टली खाना चाहेंगे तो नहीं खा सकते, समझ में आ रही है ना बात। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन की। तो छोटे छोटे क्वेश्चन है आपके पास। क्वेश्चन नंबर टेन का पहले तो हमें फिगर बनाने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है, हलवा वाले क्वेश्चन है। इस तरह से फिगर गिवन है आपके पास, एक यहाँ पे आपके पास टेंजेंट गिवन है, ये पी है, ये आपके पास ए है, ये आपके पास इधर कहीं पे टी है, और यहाँ से आपके पास कुछ इस तरह से बन रहे हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, और फिर जाके ऐसे मिट कर रहे हैं, है ना। यहाँ पे ए है, यहाँ बी है, यहाँ पे आपके पास सी है, यहाँ पे डी है, ये आकर यहाँ पे इस तरह से मीट कर रहे हैं। ये वाला 28 डिग्री है और ये वाला आपके पास 52 डिग्री है। चलिए आगे की बात करते हैं। निकालने इसमें एंगल चार है आपके पास, angle T A D, angle B A D, angle P A B और एंगल सी बी डी। चलिए तो इनके पे थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। सी ए डी है ये, ठीक है ना। चलिए ओके, सबसे पहले टी ए डी पे फोकस करते हैं। टी यहाँ ए यहाँ डी, ये वाला एंगल तो टेंजेंट कोड है, तो ये वाला जहाँ बनाएगा ये तो 28 हो गया, खत्म बात हो गया पहला वाला 28 डिग्री। बी ए डी की बात करते हैं, बी यहाँ है, ए यहाँ है और डी यहाँ पे, ये वाला एंगल निकालना है आपको, ये वाला, ये वाला बी डी को डायमीटर कह रखा है क्या, एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि वो कहते ही वो 90 का हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका ऑलरेडी गिवन है, मतलब इधर कहीं पे सेंटर हो रहा होगा, कहीं पे फिलहाल बताया नहीं है, बट बी डी जो है आपके पास वो क्या है, डायमीटर है। बी डी क्या डायमीटर, और अगर ये डायमीटर है तो ये वाला एंगल जहाँ पे बना रहेगा ये वाला angle in the semi circle होगा। लीजिए ये भी आपके पास 90 डिग्री हो गया। नेक्स्ट है पी ए बी, पी यहाँ है, ए यहाँ है, बी यहाँ है, ये वाला ये टेंजेंट है, ये कोड है, तो ये जहाँ भी जितना भी बनाएगा उस एंगल के इक्वल होगा, इस एंगल के इक्वल होगा। ये 90 है और 28, 90 28 कितना हो गया, ये 118 हो गया। बाकी ये कितने का बच गया, 118 हटा दीजिए तो 62 का बच गया। एंगल सम प्रॉपर्टी और कुछ नहीं थी, 62 का निकल के आ गया। नेक्स्ट आपके पास कौन सा निकालना आपको, सी बी डी, आंसर सही है ना। सी बी डी की बात करते हैं, सी कहाँ है, यहाँ है, बी कहाँ है, यहाँ है, डी कहाँ है, यहाँ है, है ना। तो सी बी डी इसको मान लीजिए एक्स, और अब दिमाग लगा दीजिए थोड़ा सा, ये जो ए बी सी डी है वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो ये वाला एंगल बी और ये एंगल डी अगर ऐड कर दूंगा तो 180 के इक्वल आ जाएगा। तो एंगल बी क्या है, एक्स प्लस का 28, और एंगल डी कितना है, 52 प्लस 62, इन दोनों को ऐड करिए तो किसके इक्वल आना चाहिए, 180 डिग्री, है ना। एंगल बी और एंगल डी, यहाँ से एक्स इधर रखिए और 180 में से माइनस कर दीजिए इन सबको ही, है ना। पहले इनको ऐड कर दूँ एक बार मैं, तो इसको इसको ऐड करूँगा तो मेरे हिसाब से कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, नब्बे, सौ, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस फिर माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास थर्टी, नहीं एक बार चेक कर लेते हैं, इसको इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा छः दो आठ दो एक नौ, नब्बे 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 चालीस एक सौ बयालीस, तो वन फोर्टी टू यहाँ पे आप क्या करेंगे लेस कर देंगे। समझ में आती है ना बात। तो एक्स की वैल्यू कितना बच जाएगा आपके पास थर्टी एट डिग्री। लीजिए thirty thirty eight degree x की वैल्यू आ गई, मतलब जो सी बी डी है वो थर्टी एट डिग्री है। तो कहीं ना कहीं अगर आप नोटिस करें तो चाहे एंगल कितने भी पूछे हों उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता, कौन सा एंगल पूछा वो देखिए और कौन सा कंसेप्ट लग रहा है वो देखिए, क्वेश्चन फिनिश। समझ में आती है ना बात। अब इससे आसान क्वेश्चन आप क्या ही लोगे यार, है ना। समझ में आती है ना बात कि जस्ट नॉर्मल से प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं हम। जब भी तो मैं कह रहा हूँ आपको कि चैप्टर नंबर जो 18 है, है ना, वो आपको पता होना चाहिए। ओके, तो नेक्स्ट की बात कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 11 की। तो फिर से आपके पास जो क्वेश्चन नंबर 11 है वो छोटा सा क्वेश्चन है, फटाफट देखते हैं क्या कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 है आपके पास, यहाँ पे फिगर गिवन है, तो फिगर बना देते हैं कुछ इस तरह से। एक सर्कल है, यहाँ पे आपके पास एक टेंजेंट है, पॉइंट पी है, यहाँ पे एस है, यहाँ पे टी है, और ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, यहाँ पे एस है नहीं, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे क्यू है और यहाँ पे आर है, तो पी क्यू आर है। चलिए अब हमसे कहा जाता है P Q and P R are two equal chords, तो P Q and P R तो पहले इक्वल है, ये और ये इक्वल है, ठीक है। उसके बाद हमसे कहा जाता है so that the tangent P is parallel to tangent at P is parallel to Q R, मतलब हमें इसको और इसको पैरेलल प्रूव करना है। मतलब हमें जो प्रूव करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमें ये जो क्यू आर है वो पैरेलल प्रूव करना है टेंजेंट के, मतलब एस टी के, एस टी के पैरेलल प्रूव करना है। तो मैं अगर इस वाले एंगल को इस एंगल के इक्वल प्रूव कर दिया, या फिर जरूरी नहीं दोनों, ये एंगल ये एंगल प्रूव कर दिया, या फिर ये वाला एंगल और ये एंगल भी प्रूव कर दिया ना इक्वल, तो भी हो जाएगा भाई। ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होंगे तो हम सीपी सॉरी सीपीसीटीज कह रहा हूँ, तो मैं उसको कह सकता हूँ क्या वो पैरेलल लाइन है, खत्म बात, ठीक है ना। चलिए तो अब बात आती है कैसे प्रूव करें। एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, यहां से मैं एंगल्स की नेमिंग कर दूं एक बार, angle one, angle two, angle three, angle four. हमारा टारगेट रहेगा angle two is equal to angle three prove कर दें, या फिर angle one is equal to angle four prove कर दें। इन दोनों में से कोई सा एक, जी हाँ कोई सा एक प्रूव कर दीजिए, कोई सा एक, काम बन जाएगा आपका, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको पहले बता दूं angle one is equal to angle two given है। बताइए क्यों ये वाले इक्वल हैं, क्योंकि P Q is equal to P R given है, है ना। देख लीजिए अच्छे से, P Q is equal to P R already equal given है। So angles opposite to the equal sides are equal, therefore angle one is equal to angle two आपको ऑलरेडी गिवन है। आगे की बात करते हैं हम, मैं यहाँ पे बोलूँगा angle three is equal to angle one है और angle four is equal to angle two है। बताइए क्यों? चलिए एक ही की बात करते हैं, दूसरे की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपके पास, है ना। ये वाला angles in the alternate segment है, angles in the alternate segment है, बताइए हाँ या नहीं, ठीक है ना। ये रहा कोड, ये रहा टेंजेंट, ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, ये जो कोड रिमेनिंग पार्ट में जो बना रहा है। तो देखिए इससे इसको पता चलता है वन और वन इक्वल है, तो इसको फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन यहाँ पे लिख दीजिए from first and second we concluded that angle two is also equal to angle three. लीजिए मैंने बोला तो इनमें से कोई सा एक प्रूव कर दिया, एक प्रूव कर दीजिए, इसको बोल दीजिए ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। क्या ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल है आपके पास, है ना। अच्छा ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं तो ये और ये क्या हो गया, parallel, hence proved this is parallel to this. खत्म बात, खत्म बात। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो आपके पास वो कंप्लीट हो चुका है। आगे की बात करते हैं, नोट डाउन कर लीजिएगा ऑफकोर्स, छोटी छोटी चीज़ें आपके पास। ओके देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का फिगर मैंने यहाँ पे बना दिया और यहाँ पे हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालना है ना। एक्स और वाई एंगल है आपके पास, वो देख लीजिए, उसको हमें निकालना है। तो ऑफकोर्स जैसे कि मैं स्टार्टिंग से कहते हुए आ रहा हूँ कि आप लोगों को जो काम है भाई एटीन चैप्टर चाहिए ही चाहिए नाइनटीन चैप्टर को करने के लिए, बोले तो एंगल एंड साइक्लिक प्रॉपर्टीज़ है ना, चैप्टर नंबर मैटर नहीं करता, नाम बता रहा हूँ एंगल एंड साइक्लिक प्रॉपर्टीज़, ठीक है। तो वो कर लीजिए सारे अच्छे से, उसके बाद यहाँ पे आ जाइए, आपको अच्छे समझ में आएगी। देखिए एक्स और वाई निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या कर सकते हैं उस चीज़ के बारे में बता देता हूँ। देखिए अगर मैं नोटिस करता हूँ तो ये जो कोड है वो और ये जो टेंजेंट है वो, ये जो एंगल है वो इस एंगल के इक्वल होगा, ऑल्टरनेट सेगमेंट में एंगल बन रहा है इसलिए। तो एक्स और वाई क्या है आपके पास इक्वल है, एक्स और वाई क्या आपके पास इक्वल है। सबसे पहले तो हमने यही चीज़ नोटिस कर लिया कि अगर हमने इन दोनों में से किसी एक का भी वैल्यू निकाल दिया ना तो दूसरा निकल के आ जाएगा, खत्म बात। आइए मैं आपको समझाता हूँ कैसे, है ना। ये वाले क्या आपके पास इक्वल हो गए। अब मैं क्या करूं, अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो ये आपके पास क्या है, सेंटर है। अच्छे से देख लीजिए, ये क्या आपके पास सेंटर है। अच्छा अगर ये सेंटर है तो सेंटर वाला जो एंगल होता है आपके पास वो डबल होता है, किससे, जो रिमेनिंग पार्ट पे बन रहा होता है वो उससे। तो ये वाला थर्टी फाइव दिया हुआ है, जस्ट let me check, ये वाला एंगल गलत लिख रखा है इसमें, इसको मैं हटा देता हूँ, बना इसमें रखा है, लिख इसमें रखा है, ये वाला एंगल थर्टी फाइव है, ठीक है ना। चलिए अब बात आती है यहाँ पे सेंटर वाला एंगल पता चल जाए तो बात ही बन जाएगी। मैं आपको समझाता हूँ। तो इस वाले ट्रायंगल को कंसिडर कीजिए ए ओ बी। तो ए ओ बी की अगर आप बात करें, है ना, तो ये थर्टी फाइव है तो ये भी एंगल थर्टी फाइव होगा। बताइए क्यों, बताइए क्यों, क्यों, क्योंकि angles opposite to equal sides are equal. अब बोलिएगा कौन से इक्वल साइड्स है, तो ये ये ओ ए और ओ बी, ये क्या आपके पास रेडियस है, रेडियाई ऑफ सर्कल है, ये दोनों इक्वल है। तो अपोजिट एंगल वाले पैंतीस पैंतीस सत्तर हो गए, तो ये कितने का बच गया, एक सौ दस का। ये एक सौ दस का है तो ये कितने का बच गया, फिफ्टी फाइव का। बोलिए कैसे, है ना। तो जो सेंटर पे एंगल बनता है वो डबल होता है रिमेनिंग पार्ट में जो बना रहा होता है। खत्म बात। ए वाला आर्क है ना, ए बी आर को नोटिस किया, सेंटर में जो बना रहा है वो डबल होगा जो रिमेनिंग पार्ट में होगा उससे। तो ये एंगल एक सौ दस है तो ये हाफ होगा, या फिर ये हाफ है तो ये डबल होगा, बात एक ही है। ये फिफ्टी फाइव, ये फिफ्टी फाइव, तो एक्स भी कितना आ जाएगा आपके पास फिफ्टी फाइव। लीजिए देखते देखते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी कंप्लीट हो चुका है।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास वो आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो नॉर्मल सा काम है आपके पास, सिंपल से क्वेश्चन है आपके पास, तो देखिएगा बहुत अच्छे तरीके से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं। ये आपके पास सर्कल है, इस तरह से गिवन है, और ये आपके पास कुछ इस तरह से है। यहाँ पे आपके पास P है, यहाँ पे आपके पास A है, और यहाँ पे आपके पास B है, और ये कुछ इस तरह से है, और ये आपके पास T है, और ये ऐसे जा रहा है, और ये यहाँ से आपके पास ऐसे जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से हो गया आपके पास। चलिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं, हमारे पास हमें प्रूफ करना है, पहले पार्ट में प्रूफ करना है triangle P A T is similar to triangle P T B, और दूसरा हमें पी ए मल्टीप्लाई में P B is equal to P T का स्क्वायर बताना है, है ना। चलिए तो सिंपल सी बात है हमारे पास, नॉर्मल सी कहानी है। देखिएगा पी ए टी को नोटिस कीजिए, पी यहाँ है, ए यहाँ है, टी यहाँ है, तो पी ए टी को नोटिस करना है, दूसरा पी टी बी को नोटिस करना है, पी यहाँ है, टी यहाँ है, बी यहाँ, बड़ा वाला, एक बार ये छोटा वाला और एक बार ये पूरा का पूरा बड़ा वाला। तो सिमिलर क्या, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे हमने छोटे और बड़े की बात कर दी, छोटे बड़े तो सिमिलर हो ही नहीं सकते। यार छोटे बड़े ही सिमिलर हो सकते हैं और इक्वल वाले तो होंगे ही होंगे। कॉन्ग्रुएंट के केस में बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, सिमिलर के केस में नहीं। तो हमें सिमिलर प्रूफ करने के लिए क्राइटेरिया अगेन अब आपको चैप्टर नंबर 16 पे जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर मैंने एक्सप्लेन करना शुरू किया तो ये घंटे की वीडियो पार हो जाएगी, बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी बेसिकली, है ना। तो ऑफकोर्स जो पहले एक बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ तो दोबारा से उसको एक्सप्लेन करना मतलब एक तरीके से टाइम को वेस्ट करने जैसा है, तो वो काम मैं यहाँ पे करूँगा नहीं। तो प्लीज़ चैप्टर नंबर 16 ऑलरेडी अपलोडेड है, तो अच्छे से प्लीज़ समझ के आइए यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आप नोटिस करें इन दोनों ही में तो आपको पता चलेगा एंगल पी ना कॉमन है, एंगल पी क्या कॉमन है, है ना। मैं क्राइटेरिया लगा रहा हूँ, डबल एंगल वाला लगा दूंगा। एक एंगल और पता करना है तो आपको पता करने के लिए ये एंगल को विजिट कीजिए, ये वाला कोड और ये टेंजेंट के बीच में ये किसके इक्वल होगा, ये इस एंगल के इक्वल। तो angle P T A is equal to angle P B T, ये वाले दोनों इक्वल हैं, तो बाय डबल एंगल हो गया ना सिमिलर, खत्म खत्म बात हो गया, क्वेश्चन खत्म बात, part one complete, double angle से प्रूव कर दिया हमने। नेक्स्ट की बात करते हैं इस चीज़ को, तो आपको पता होना चाहिए ये आपके पास कोड है, ये आपके पास टेंजेंट है, तो इनके जो सेगमेंट होंगे मतलब पी बी मल्टीप्लाई में पी ए, वो किसके इक्वल होगा, टेंजेंट के स्क्वायर के इक्वल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से। और यही तो चीज़ है जो आपको प्रूव करना है, देख लीजिए। तो डायरेक्टली थ्योरम लगा रहे हैं, कुछ नहीं करना आपको यहाँ पे, कुछ भी नहीं करना। समझ में आ रही है ना बात कि यहाँ पे आपको प्रूफ मांग रहे हैं, नहीं कुछ नहीं मांग रहे हैं आपको, ये डायरेक्टली थ्योरम को अप्लाई कर रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है वो भी आपके पास कंप्लीट हो चुका है। अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तीन क्वेश्चन और रिमेनिंग है, और देखते ही देखते हमारा ये जो आपके पास 19 भी एक्सरसाइज होगा वो एक ही वीडियो में सिमट के रह जाने वाला है। आइए क्वेश्चन नंबर हम 14 की बात करते हैं। ये बड़ा ही मस्त क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपके पास एक सर्कल है, ये आपके पास यहाँ से यहाँ पे एक सेंटर है, ये बी है, ये आपके पास ओ है, यहाँ पे कुछ इस तरह से है, ये ऐसे जा रहा है और कुछ ये ऐसे जा रहा है, और इसको ये वाला आपके पास टेंजेंट है और इसको आगे चल के इस तरह से ये वाला 90 डिग्री बना रहा है वैसे भी, क्योंकि ये angles in the semi circle भी कह सकते हैं, वरना आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है perpendicular B D on hypotenuse A C, समझ में आ रही है ना, perpendicular B D hypotenuse on A C, ठीक है। अब इसमें हमें पहले पार्ट में प्रूव करना है A C multiply A D is equal to A B का स्क्वायर। आइए इस चीज़ को करते हैं। पहले पार्ट में किसी को किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हो तो बिल्कुल छोटा सा काम रहता है, समझ में आ रही है। मैं देखिए ए सी यहाँ पे ए है आपके पास, ए से लेकर सी तक, और ये आपके पास क्या है, डी है, तो A C multiply A D is equal to A B का स्क्वायर। तो ये तो डायरेक्टली थ्योरम ही आपके पास, ये चीज़ डायरेक्टली आपके पास थ्योरम है कि जब टेंजेंट और कोड एक्सटर्नली इंटरसेक्ट करते हैं तो जो कोड का सेगमेंट रहता है, मतलब ए सी और ए डी, उनका जो प्रोडक्ट रहता है वो टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से उसके स्क्वायर के इक्वल होता है। तो ये चीज़ हमें पहले से पता था, अपने थ्योरम से ही डायरेक्टली इसको बोल दिया। प्रॉब्लम इसमें नहीं आते बच्चों को, प्रॉब्लम आते हैं सेकंड पार्ट में। आइए मैं आपको समझाता हूँ कैसे। यहाँ पे आपके पास ए सी मल्टीप्लाई में C D is equal to B C का स्क्वायर जब आपको प्रूव करना होता है ना, तब प्रॉब्लम आता है। यहाँ पे सबसे अच्छी बात जो मैंने, अच्छी क्या या फिर क्या ही बुरी उस चीज़ को जो मैंने नोटिस किया वो चीज़ बताता हूँ। इसमें हिंट भी गिवन है, सॉल्व भी कर रखा है, फिर भी बच्चे इसमें सफ़र होते हैं, सफ़र करते हैं, एक दूसरे को समझते, समझ में ही नहीं आता ये क्वेश्चन। तो टेंशन मत लीजिए, मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। बस यहाँ पे जो हम एक एक्स्ट्रा काम करेंगे ना, एक्स्ट्रा काम करेंगे, देखिए मैं कुछ अलग से कुछ नहीं करूँगा, यही वाली प्रॉब्लम, यही वाले जो आपके पास प्रूफ है ना, इसी को मैं यूज़ करूँगा और कुछ नहीं। देखिए ए सी है, ए सी है, ए डी के जगह अगर मैं सी डी ला दूं और ए बी की जगह अगर मैं बी सी ला दूं, मतलब मेरा टारगेट रहेगा ए डी को सी डी के इक्वल प्रूफ करने का और जो ए बी को है उसको बी सी के इक्वल जनरली प्रूफ करने का, ये मेरा टारगेट रहेगा एक तरीके से। तो पहले आप ए डी और सी डी को इक्वल प्रूफ कर दीजिए, ए डी और सी डी, इसका मतलब मुझे ये जो डी है उसको मिड पॉइंट बनाना पड़ेगा भाई, उसको मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे मिड पॉइंट बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए आप तो एक काम कर सकते हैं कि इस वाले को और इस वाले को क्या प्रूव कर दें, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दें। वो ये नहीं बोल दीजिएगा क्या वो कर दे, क्या कहते हैं इसको, सिमिलर नहीं, कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दे। कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के बाद ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएंगे आपके पास, ये वाला साइड और ये वाला साइड क्या हो जाएगा, सीपीसीटी से इक्वल हो जाएगा। जब ये इक्वल हो जाएगा तो डी क्या हो जाएगा आपके पास, मिड पॉइंट हो जाएगा। नहीं तो क्योंकि आपको डी दे रखा है कि हाइपोटेनियस पे और वो भी परपेंडिकुलर है और फ्रॉम द पॉइंट यहाँ से भैया, यहाँ पे राइट एंगल वाले से। तो आइए मैं आपको एक छोटा सा कंसेप्ट बताता हूँ जो आपको हमेशा काम आने वाला है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे आप ए बोल दीजिए, बी बोल दीजिए, सी बोल दीजिए, ऐसे करके एक परपेंडिकुलर लाइन जा रहा है, डी जा रहा है, ठीक है ना। अगर अभी तक भी आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दीजिए। साथ ही अगर आप इस चैनल पे एक नए स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। चलिए जब भी आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल आएगा और जो राइट एंगल होता है वहाँ से अगर आपने एक लाइन को खींचा है और हाइपोटेनियस पर जाके परपेंडिकुलर बना रहा है, तो जो वर्टिसेस होते हैं, vertices, vertices A B and C are equidistant, are equidistant, ये आपके पास एक थ्योरम ही है, equidistant from point, from point D, from point D. तो आप तो बस इतना चाहते थे कि ए डी और डी, सी डी जो या फिर डी, डी सी है वो इक्वल हो जाए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ए डी और डी सी और ये जो बी डी है वो तीनों ही आपस में इक्वल है, वो तीनों ही आपस में इक्वल है, कुछ टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। समझ में आती है ना बात? चलिए, तो यहाँ से आपको एक छोटी सी चीज़ समझ में आ गई यार, एक्चुअल में ये बड़ा ही मस्त कंसेप्ट है ना। चलिए, तो आपको पता चल गया होगा A D is equal to C D, आप सीधा बोलेंगे D is the equidistance from A B and C, खत्म बात, ठीक है ना। तो ए सी, ए सी को आपने, ये जो ए डी था उसको आपने सी डी इजीली लिख दिया, कोई टेंशन वाली बात नहीं, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है ना। चलिए, अब मैं क्या करता हूँ, ये जो सी डी है, ये जो सी डी है उसको मैं किस तरह से बी सी के टर्म में लाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। आइए मैं आपको समझाता हूँ। ए सी ऐसे ही रहने दीजिए और मल्टीप्लाई में ये जो सी डी है, ये जो सी डी है उसको ब्रेक कीजिए, ए सी माइनस ए डी लिख सकता हूँ मैं इसको, ए सी माइनस ए डी लिख सकता हूँ। चीज़ों को देख लीजिए बहुत अच्छे तरीके से। मैंने ये जो सी डी था ना, सी डी, उसको मैंने क्या कर दिया, ए सी, ए से लेकर सी तक उसमें से ए डी को माइनस कर दिया। देखिए ये पूरा ए सी लाइन है, ये वाला यहाँ से यहाँ तक क्या पूरा ए सी लाइन है। इस ए सी में से अगर मैं ए डी को हटा देता हूँ, है ना, ये जो ए डी है वो हटा देता हूँ तो डी सी तो बचेगा, डी सी बोले तो सी डी, तो सी डी की जगह मैंने ये लिख दिया। अब ए सी से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये आ जाएगा ए सी का स्क्वायर और माइनस का ए सी, इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो ए सी इंटू में ए डी आ जाएगा। बोलिए हाँ या नहीं, ए सी इंटू में ए डी आ जाएगा। समझ में आई इतनी बात? तो ए सी है और ये क्या आपके पास ए डी है। बताइए यहाँ तक किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं ना? तो अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, तो ए सी को, ए सी इसको ना कुछ ऐसा करा जाए कि ये जो चीज़ है वो किसके इक्वल प्रूव करनी है, मुझे बी सी के स्क्वायर के इक्वल प्रूव करनी है। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ। बी सी का स्क्वायर ये है ना, बी सी का स्क्वायर ये है, तो मैं किसी तरह से ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल प्रूव लेता हूँ, in triangle B D C. B D C में देखेंगे तो ये हाइपोटेनियस है, तो बी सी का स्क्वायर किसके इक्वल आएगा, बी डी के स्क्वायर, बी डी के स्क्वायर और प्लस में कौन सा आ जाएगा आपके पास सी डी का स्क्वायर, सी डी या फिर डी सी कुछ भी बोल दीजिए। इसका मतलब ये है कि अगर मैं किसी तरह से भी, ध्यान दीजिएगा, किसी तरह से भी या तो मैं आ, इस चीज़ को, इस चीज़ को या तो मैं B D square plus C D square prove कर दूं, नहीं तो बड़ा वाला एक और ट्रायंगल देख लीजिए, इन ट्रायंगल जो मैं नोटिस कर रहा हूँ वो मैं लिख रहा हूँ, मेरे को नहीं पता कि आएगा भी या नहीं आएगा, समझ में आ रही बात, आएगा या नहीं आएगा वो मेरे को नहीं पता, लेकिन जो मैं नोटिस कर पा रहा हूँ, जो मुझे प्रूफ करना है, मैं उसके अकॉर्डिंग अपना काम करते जा रहा हूँ, खत्म बात, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, राइट एंगल ट्रायंगल। यहाँ पे अगर मुझे बीसी चाहिए तो हाइपोटेनियस अगर मैं लगाता हूँ तो ये आ जाएगा ए सी का square is equal to A B का स्क्वायर और प्लस का बी सी का स्क्वायर। अगर मैं ए बी सी में लगाता हूँ पाइथागोरस थ्योरम, तो यहाँ से बी सी स्क्वायर की वैल्यू निकाला तो मेरे पास क्या आ गया, ए सी का स्क्वायर और माइनस का ए बी का स्क्वायर। इसका मतलब ये है कि अब मैं देखिए बी सी स्क्वायर इसके इक्वल भी है और बी सी स्क्वायर इसके इक्वल भी है, तो या तो मैं ये प्रूव कर दूँ या फिर ये प्रूव कर दूँ। इस चीज़ को मैं दो चीज़ प्रूव कर सकता हूँ, मुझे ये बहुत ज़्यादा आसान लग रहा है, देख लीजिए अच्छे से, ये चीज़ मुझे बहुत ही आसान लग रहा है। मेरे को ए सी स्क्वायर पहले से आया पड़ा है, मैं माइनस का क्या कर दूंगा, इसको ए बी का स्क्वायर प्रूव कर दूंगा। मैं इसको क्या कर दूंगा, ए बी का स्क्वायर प्रूव कर दूंगा। और वो कहाँ से प्रूव करूंगा, फर्स्ट इक्वेशन से। इसको फर्स्ट बोल दीजिए। फर्स्ट में देख लीजिए A C into A D, A C into A D किसके इक्वल है, इसके ए बी स्क्वायर के इक्वल है। तो फ्रॉम फर्स्ट मैं क्या लिख सकता हूँ, ए सी स्क्वायर माइनस इसको मैं लिख दूंगा ए बी स्क्वायर, और A C square minus A B square किसके इक्वल है यहाँ पे, B C square, from Pythagoras theorem, hence proved, hence proved. बहुत अच्छे से देख लीजिए, खत्म बात, समझ में आती है ना बात, बस हो गया कहानी खत्म, ठीक है ना। तो नॉर्मल सी कहानी थी आप लोगों के पास। इस चीज़ को आपने किसके इक्वल प्रूव कर दिया, बी सी स्क्वायर के इक्वल। कुछ और इंटरप्रिटेशन किया, उसके बाद बी सी स्क्वायर के इक्वल आ गया, तो हो गया प्रूफ, खत्म बात, समझ में आती है ना बात। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर 14 की। अब जो आपके पास 15 और 16 है वो बच्चा सा क्वेश्चन है, वैसे हवा में हो जाएंगे, है ना। जब भी आपके पास एंगल निकालने वाले क्वेश्चन आते हैं ना, चैप्टर नंबर 18 जो आपके पास था एंगल एंड साइक्लिक प्रॉपर्टीज वाले, कितना ही आसान सा चैप्टर था, है ना, हवा में सारे के सारे क्वेश्चन हो रहे थे आपसे। चलिए तो अब उसी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन है आपके पास, बोले तो सिर्फ और सिर्फ दो क्वेश्चन और हैं, तो इनको भी हम फटाफट क्या करते हैं, निपटा देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं। इसमें कहा जाता है ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है इन विच, तो क्वेश्चन नंबर 15 यहाँ पे बनाते हैं फटाफट। ये आपके पास कुछ इस तरह से है और ये ऐसे गया, ये ऐसे गया, ये यहाँ पे आया, ये यहाँ पे आया, यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, ये वाला पॉइंट सी है, ये वाला पॉइंट डी है, यहाँ से एक टेंजेंट निकल रहा है कुछ इस तरह से और इसको आगे तक एक्सटेंड किया गया है और यहाँ पे आपके पास सेंटर है और ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, वैसे ये कंस्ट्रक्शन किया हुआ है, ये इस तरह से मिल रहा है और यहाँ पे सेंटर ओ है। अब हम आगे देखते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है। यहाँ पे आपसे कहा जाता है in the given figure A B C D cyclic है, चारों पॉइंट सर्कल पे लाई कर रहे हैं, साइक्लिक दिख ही रहा है वैसे भी। कहता है टी सी एक टेंजेंट है, साथ में सी बी और सी डी इक्वल है, सी बी और सी डी है ना, सी बी और सी डी, सी बी और सी डी ये वाले, ये साइड और ये साइड आपके पास इक्वल है, ठीक है। आगे चलिए, आगे की बात करते हैं। अब हमसे यहाँ पे इसमें कहा जा रहा है O is the centre of the circle, B C is the produce to E such that angle D C एक सौ दस है। डी कहाँ है, डी यहाँ है, सी और इधर आपके पास ई है और यहाँ पे आपके पास एक तरह से टी है, ठीक है ना। चलिए हमसे कहा है D C E hundred ten है, डी यहाँ है, सी यहाँ है, ई यहाँ है, ये वाला हंड्रेड टेन है, ये जो एंगल है ना आपके पास वो 110 डिग्री है। चलिए आगे की बात करते हैं हम। उसके बाद यहाँ पे आपसे फर्स्ट पार्ट में कहा गया है एंगल डी सी टी निकालिए, एंगल डी सी टी निकालिए। दूसरा आपके पास निकालने को कहा गया एंगल बी ओ सी निकालिए, ठीक है, डी सी टी निकालिए और बी ओ सी निकालिए। आपसे यहाँ पे दो एंगल पूछे गए हैं, तो बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है, मैं आपको समझाता हूँ, फटाफट देखिएगा। सबसे पहले डी सी टी पे फोकस करते हैं कि डी कहाँ है, डी यहाँ है, सी यहाँ है, टी यहाँ है। अच्छा, अगर आपको एक चीज़ नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इस पे फोकस कीजिए आप, यहाँ पे डी, सी और टी। ये देखिए ये वाला सेंटर था, ये रेडियस आ रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पहले से पता है आपको 90 डिग्री, क्योंकि जहाँ पे रेडियस और टेंजेंट मीट करते हैं वो 90 डिग्री का होता है। मतलब कहीं ना कहीं मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, ये वाला छोटा सा एंगल चाहिए। जैसे मैं ये वाला एंगल निकाल लूँगा 90 में ऐड करते मुझे डी सी टी मिल जाएगा। बोलिए हाँ या नहीं, सिंपल है। चलिए अब बात आती है यार ये जो डी सी टी है वो निकलेगा तो निकलेगा कैसे, तो थोड़ी देर के लिए इसको भूलते हैं कि ये 90 डिग्री है, बाकी अभी दिमाग में रखेंगे, इसको यूज़ कर सकते हैं, कंफर्म नहीं है कि यूज़ करेंगे बट हाँ यूज़ कर सकते हैं, ये मैं कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले देखिए इसको आगे तक प्रोड्यूस किया गया स्ट्रेट लाइन है, तो ये अगर 110 है तो ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल, ये वाला 70 डिग्री होगा लीनियर पेयर से। देख लीजिए ये पूरा का पूरा स्ट्रेट लाइन बनाएगा, तो यहाँ तक तो कितना आपके पास 110 है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना बच गया, 70 डिग्री बच गया। मतलब D C B, angle D C B जो है वो 70 डिग्री है। अब हम हमें डी सी बी निकालना ही नहीं था, लेकिन हाँ एक काम और कर सकता हूँ, अगर मैं ये जो छोटा वाला एंगल है अगर ये निकाल दूँ ना तो आपका काम बन जाएगा। मैं लेकिन फिर भी मैं फ़िलहाल मैं आपको इस वाले ट्रायंगल पे लेकर चलता हूँ, डी सी बी पे ही लेकर चलता हूँ। ये वाला 70 डिग्री है तो ये एंगल पूरा और ये एंगल पूरा आपको पता होना चाहिए, ये एंगल पूरा और ये एंगल आपको पता होना चाहिए। निकल गया ये वाला, देख लीजिए, क्योंकि ये 70 है ना, तो ये एंगल और ये एंगल तो इक्वल होंगे। बोलिए क्यों, क्योंकि ये साइड ये साइड आपके पास इक्वल है। तो अगर मैं इसको एक्स मानता हूँ तो इसको भी एक्स मानना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा in triangle D C B x plus x plus सत्तर किसके इक्वल, एक सौ अस्सी के इक्वल, एंगल सम प्रॉपर्टी। यहाँ से आ जाएगा two x is equal to hundred ten और एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा आपके पास फिफ्टी फाइव डिग्री। तो ये आ गया आपके पास फिफ्टी फाइव डिग्री और ये आ जाएगा आपके पास फिफ्टी फाइव डिग्री, खत्म बात। चलिए एक्स की वैल्यू तो हमने अभी फिफ्टी फाइव डिग्री निकाला, लेकिन हमें एक्स चाहिए ही नहीं था, हमें जो चाहिए वो इधर है, यहाँ पे है, ये वाला चाहिए, डी सी टी चाहिए, ठीक है ना। तो उसकी बात करेंगे। अगर आप नोटिस करें तो ये सत्तर आया, तो अगर मैं ये भी निकाल लेता हूँ छोटा सा तब भी हमारा काम बन जाएगा, सत्तर प्लस जो भी आएगा, या फिर ये नाइन्टी था तो ये निकल जाता तो भी हमारा काम बन जाता है। अब ये वाला मैं नहीं निकाल पा रहा हूँ तो ये वाला निकाल दूंगा, ये ऑलरेडी सत्तर है, सत्तर सत्तर प्लस समथिंग जो भी आएगा वो पता चल जाएगा। अब देखिए ये वाला टेंजेंट है और ये वाला क्या आपके पास कोड है, तो ये जो एंगल है वो किसके इक्वल है, एक और जो रिमेनिंग पार्ट बना रहा है ये वाला एक्स, और एक्स हमने कितना निकाला अभी पचपन डिग्री, तो ये भी कितना आ जाएगा आपके पास फिफ्टी फाइव डिग्री। ये वाला सेवेंटी एंगल लिख दिए, angle D C T is what seventy degree plus fifty five add कर दिए सत्तर तीस सौ और एक सौ पच्चीस डिग्री, खत्म बात हो गया, निकल के आ गया।
नेक्स्ट की बात करते हैं दूसरा बी ओ सी, बी किधर है, बी यहाँ है, ओ यहाँ है, सी है, बी ओ सी ये वाला एंगल की बात कर रहे हैं। देखिए ये 55 है तो इधर वाला भी 55 होगा क्योंकि ये और ये है ना, या ऐसे बना देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए जैसे यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे वो, ये और ये रेडियस है, ये वाला 55 आपने निकाल ही लिया है तो ये भी 55 होगा क्योंकि ये साइड ये साइड इक्वल है, इनके ऑपोजिट वाले एंगल इक्वल होंगे, तो ये कितना होगा पचपन पचपन एक सौ पचपन पचपन एक सौ दस, तो ये कितने का बच गया सत्तर का, ये तो सेवेंटी का आ रहा है, है ना, सेवेंटी का ही निकलेगा, तो ये वाला 55, अच्छा 55 ये पूरा है, सॉरी ऐसा मैं कह ही नहीं सकता, चीज़ों को समझिएगा, 55 जो पूरा है, है ना, ये पूरा का पूरा इसमें भी इंक्लूड है, मुझे लगा ये वाला नहीं, गलत। चलिए अब हम देखते हैं दूसरा बी ओ सी ना, बी ओ सी, तो उसके लिए मुझे ये छोटा वाला निकालना ही पड़ेगा, है ना, ये वाला छोटा वाला निकालना ही पड़ेगा, और वो निकला हुआ है। आइए मैं आपको समझाता हूँ। ये वाला 90 डिग्री अभी मैं आपको बताया था, रेडियस और टेंजेंट मीट कर रहे हैं 90 डिग्री, और यहाँ से ये वाला ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, तो ये अगर पूरा 90 है और ये 55 है, तो ये वाला 55 है इतना, तो ये कितना बच गया आपके पास, पच-, पाँच पैंतीस बच गया, ये पैंतीस है और ये भी कितने का हो जाएगा फिर पैंतीस का, तो ये कितने का बच गया आपके पास पैंतीस पैंतीस सत्तर एक सौ दस का। तो एंगल जो बी ओ सी निकल के आ जाएगा वो एक सौ दस का और ये वाला एक सौ पच्चीस का। लीजिए अब जाकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है वो कंप्लीट हुआ है। तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा सा आपको सोचने की ज़रूरत पड़ी, बट ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था। आगे की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके पास फिफ्टीन हो चुका है। चलिए last question of this exercise question number sixteen के पास चलते हैं। तो छोटे-छोटे कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सबसे पहले हम सर्कल बना देते हैं। लीजिए सर्कल बन चुका है। यहाँ से आपके पास एक टेंजेंट जा रहा है कुछ इस तरह से, आपके पास यहाँ पे सेंटर ओ है, यहाँ पे बी है, इसको आगे तक ऐसे कुछ किया गया है, और यहाँ पे पॉइंट आपके पास ई है, और इसी पॉइंट से सेंटर से आगे जाके मीट कर रहा है, और यहाँ पे आपके पास नाम नहीं दिया, इसको डी बोलते हैं। चलिए हम इसको ई बोल देते हैं, ए बी सी डी इसको ई बोल रखा है, यहाँ ओ है, A B C D E हो चुका है, तो इसको हम एफ कर देते हैं। चलिए ए हो चुका है, बी हो चुका है, सी तो है ही नहीं कहीं, सी तो है ही नहीं कहीं, A C, A C is a tangent, यहाँ पे सी की नेमिंग है, यहाँ पे मिट गया, बुक में है ही नहीं, ठीक है ना। चलिए अब हमें निकालना है एक्स और वाई की वैल्यू। ये वाला एंगल 55 डिग्री गिवन है, ये वाला एंगल 55 डिग्री गिवन है, है ना। हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालना है। एक्स और वाई है किधर, एक्स यहाँ पे है और एंगल वाई जो है वो सेंटर वाला एंगल है। चलिए तो 18 चैप्टर वाला कंसेप्ट मैं यहाँ पे जरूर यूज़ करूँगा। बोले तो angle and cyclic properties of a circle का जो कंसेप्ट है वो मैं यहाँ पे जरूर यूज़ करूँगा। तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे यूज़ करूँगा। ओके, तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो आपको पता चलेगा कि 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 आपके पास दो ट्रायंगल है, है ना, और जिसमें से ये एंगल आपको 90 डिग्री मिल रहा होगा क्योंकि यहाँ से यहाँ तक रेडियस है, ये टेंजेंट है, ये 90 डिग्री है। तो किसी तरह से अगर मैं एक निकाल लूँ दूसरा वैसे निकल जाएगा, मैं ये वाला निकालने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर ले लेता हूँ in triangle A B D.
ए बी डी और एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देता हूँ। ये 90 है, ये 55 है, तो ये एंगल कितना आ जाएगा 90, 135 हो गया ना, सॉरी 45, 145, तो ये कितना आ गया 35 डिग्री। हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन हाँ अगर मैं आर्क नोटिस करवाता हूँ ए से लेकर ए तक, तो ये आर्क जितना एंगल सेंटर में बनाता है वो एंगल डबल होता है जितना रिमेनिंग पार्ट में बना रहा होता है, तो इसका ये डबल होगा। तो वाई डिग्री 70 आ चुका है, वाई जो एंगल है वो 70 आ चुका है। अब ये 70 आ गया। अब इन ट्रायंगल ए ओ सी को नोटिस करना है, ए ओ सी को, तो ये वाला 90 है और ये वाला 70 है, 90 और 70 कितना होता है 160, तो ये एंगल कितना आ जाएगा एंगल सम प्रॉपर्टी के हिसाब से 20 डिग्री। लीजिए क्वेश्चन नंबर आपके पास 16 भी कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे देखते ही देखते हमने चैप्टर को कंप्लीट कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा, पढ़ के मज़ा सा आया होगा और सारी चीज़ें समझ में आए होंगे, एवरीथिंग जो कंसेप्ट है सारे के सारे आपको क्लियर हुए होंगे। तो अगर ऐसा कुछ हुआ है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए, ताकि जितने भी स्टूडेंट हैं वो पढ़ सकें और आगे चल के वो कंट्री के लिए एटलीस्ट कुछ नहीं तो बहुत अच्छे स्टेप्स ले सकें, अपनी फैमिली के लिए कुछ अच्छा कर सकें। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों को, आप लोगों को अगली वीडियो में। प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।